गुड मॉर्निंग गाइस, कैसे हैं आप सब? और अभी सुबह के सात बजे हैं और मैं ये पापा बेटे का दोनों का लंच पैक कर रही हूँ। और जैसा कि मैंने कल भी दिखाया था, आज भी मैं अपनी वीडियो में दिखा दूँगी कि मैं अपने बेटे का लंच पैक करने के लिए कपड़ा यूज़ करती हूँ और वो कॉटन का कपड़ा होता है। और आज हम स्कूल से आने के बाद इसी पर चर्चा करेंगे कि मैं ऐसा क्यों करती हूँ, मीन्स लंच पैक करने के लिए मैं कपड़ा क्यों यूज़ करती हूँ, फॉयल पेपर क्यों नहीं यूज़ करती। तो हस्बैंड का तो मैं फॉयल में ही रैप करती हूँ, बट बेटी का मैं कपड़े में रैप करती हूँ। तो स्कूल से आने के बाद इस बारे में मैं डिटेल में बात करूँगी। तो फ़िलहाल तो सिर्फ सुबह की ही तैयारियाँ हो पाती हैं, तो इतना टाइम नहीं है अभी कि मैं अभी आप लोगों को डिटेल में समझा पाऊँ। और अभी मैंने पहना हुआ है एक ये गाउन, ये वेस्टर्न गाउन है और इसे ही मैं स्कूल पहनकर जाने वाली हूँ। तो इसको मैं थोड़ा सा इंडो वेस्टर्न स्टाइल लुक दूँगी। ये देखिए, ये पूरा वेस्टर्न है, आपको दिख रहा होगा। और स्कूल में इस टाइप का अच्छा नहीं लगेगा क्योंकि ये उस हिसाब का नहीं है। तो मैंने इस पर एक ये छोटी सी जैकेट पहन ली है टाइगर प्रिंट टाइप की, और इससे इसका जो लुक है वो इंडो वेस्टर्न आ गया है। और बीच में इसके स्लिट है, एक लॉन्ग स्लिट है इसमें, और उसके साथ मैंने वियर की है ये ब्लैक जैगिंग, क्योंकि जो मैंने ऊपर ये जैकेट डाली है उसमें ग्रे और ब्लैक है, तो मैंने ब्लू और ब्लैक का ही कॉम्बिनेशन ये बनाया है। और आप देख सकते हैं कि कितना सुंदर और ये स्टाइलिश लुक आया है।
हेलो गाइस, कैसे हैं आप सब? और अभी टाइम हो चुका है शाम के साढ़े चार का। मैं स्कूल से आ चुकी हूँ। स्कूल से मैं डेढ़ बजे ही आ गई थी और उसके बाद वही डेली रूटीन, बच्चों को संभालना, आते ही खाना वाना खिला के उनको खुद लंच करना और उसके बाद बच्चों को सुलाना। तो अब मैं थोड़ा फ्री हुई थी तो मुझे लगा कि अब मैं आपसे बात कर लेती हूँ थोड़ी देर, अभी फ्री बैठी थी मैं। तो आ, आज एक स्पेशल बात बताना चाहती हूँ मैं आप लोगों को। आपने सुबह वाली वीडियो में देखा होगा कि मैं लंच पैक करती हूँ, तो आपने देखा होगा कि मैं कपड़े में, वाइट कपड़े में रोटी रैप करती हूँ। तो शायद कुछ को अजीब भी लगी हो ये बात, तो उसी पर आज मैं डिस्कस करना चाहती हूँ कि ऐसा मैं क्यों करती हूँ। जनरली हम जब खाना पैक करते हैं, लंच पैक करते हैं, तो हम जो एल्युमिनियम की फॉयल रैप आते हैं हम उनमें पैक करते हैं और उससे हमारा खाना फ्रेश भी रहता है और कुछ टाइम के लिए गर्म भी रहता है। लेकिन यही चीज़ अगर हम दूसरे वे में देखें तो उसके बहुत सारे साइड इफ़ेक्ट्स हैं और हमें बिल्कुल उनका यूज़ नहीं करना चाहिए। इवन सेम टाइम पे जैसे ही आपको पता चलता है कि ये हमारे सेहत के लिए हानिकारक है तो हमें उन्हें छोड़ देना चाहिए, क्योंकि उनके बहुत सारे बैड इफ़ेक्ट्स हैं जो हमारी हेल्थ पर बहुत बुरा प्रभाव डालते हैं। अभी प्लास्टिक पर और इन सब पे बहुत चल रहा था इंडिया में कि प्लास्टिक बैन करने की कोशिश की जा रही थी, ये वो। चलो, प्लास्टिक भी बहुत ज़्यादा हार्मफुल है, बट ये जो aluminium की चीज़ें हम घर में यूज़ करते हैं, चाहे वो फूड रैप है या फिर जो हमारे प्रेशर कुकर्स हैं या नॉन स्टिक वेयर हैं, वो सारे के सारे हमारी हेल्थ के लिए बहुत ज़्यादा हार्मफुल है। बट आजकल क्या है, एक ट्रेंड आ गया है, मतलब हर कोई नॉन स्टिक यूज़ कर रहा है, हर कोई aluminium के बर्तन यूज़ कर रहा है। तो मतलब आ, कोई ये नहीं सोचता कि भाई हाँ पहले के लोग मिट्टी के बर्तन क्यों यूज़ करते थे, लोहे के या पीतल के क्यों यूज़ करते थे। मतलब पीतल के बर्तन तो आज भी aluminium से महंगे आते हैं, बट फिर भी आ, पहले के टाइम में पीतल और ये सब ज़्यादा यूज़ होता था। मतलब उस चीज़ की तरफ कोई जाना ही नहीं चाह रहा, हर कोई मतलब जो चलता आ रहा है, मतलब दूसरों को देख के फॉलो कर रहे हैं लोग, उसकी तह तक जाने की कोई कोशिश नहीं कर रहा। तो आज मैं इसी के बारे में आपको बताऊंगी। जो aluminium का फॉइल रैप है हमारा, जिसमें हम खाना पैक करते हैं, सबसे पहली बात तो ये है कि कभी भी उसमें लिक्विड और सॉस, चटनी, मतलब इस टाइप की चीज़ें तो बिल्कुल ही नहीं हमें पैक करनी चाहिए। या कई बार हम लंच बॉक्स के ऊपर भी लगा देते हैं फॉइल, तो वो बिल्कुल बिल्कुल अभी से बैन कर देना चाहिए, बहुत ज़्यादा हार्मफुल है वो। और लिक्विड और सॉस वगैरह के टच में आकर जो aluminium है हमारा फॉइल रैप है या फिर बर्तन भी है, तो उसमें से कुछ पार्ट्स उसका निकल के हमारे खाने में मिल जाता है और जो कि जहर के बराबर है। मेरे घर में एक सिर्फ प्रेशर कुकर को छोड़कर कोई भी aluminium का बर्तन नहीं है। ना मैं पतीले यूज़ करती हूँ aluminium के, ना कुछ और सामान। और कुकर
हमेशा खाना बनाने के लिए मैं कढ़ाई का यूज़ करती हूँ। मेरे पास चार पांच कढ़ाई हैं और वो सारी ही या तो लोहे की हैं या फिर पीतल की हैं। मैं प्रेशर कुकर का बहुत रेयर यूज़ करती हूँ और ऐसे टाइम में करती हूँ कि या तो मैं बहुत जल्दी में हूँ या फिर कोई ऐसी चीज़ मुझे बनानी है जो कढ़ाई में इजीली नहीं बन पाती। अदरवाइज़ प्रेशर कुकर का यूज़ मेरे घर में महीनों महीनों तक नहीं होता। तो मैं आप लोगों को भी यही एडवाइस करूँगी कि aluminium की चीज़ों का कम से कम यूज़ करें, इवन बंद ही कर दें बिल्कुल, क्योंकि घर में लाओगे ही नहीं तो यूज़ भी नहीं होगा। तो इसलिए मैं यही करती हूँ कि मैं घर में aluminium का बर्तन कोई भी लाती ही नहीं हूँ। स्टील थोड़ा उससे बेटर है, तो
महँगा भले ही आएगा वो, लेकिन हमारी हेल्थ के लिए उतना नुकसानदायक नहीं है जितना एल्युमिनियम है। और एल्युमिनियम की फॉयल या फिर एल्युमिनियम के बर्तन यूज़ करने से हमारी बॉडी पर जो इफ़ेक्ट होते हैं, अब मैं उनके बारे में आपसे बात करूँगी। एल्युमिनियम की फॉयल और बर्तन यूज़ करने से हमारे लीवर पर इफ़ेक्ट पड़ता है, हमारी बोन्स पर इफ़ेक्ट पड़ता है और जो आजकल लोगों को भूलने की आदत हो गई है या शॉर्ट टेम्पर्ड हो गए हैं या फिर कुछ भी सामान रख के भूल जाते हैं, मेमोरी लॉस हो जाता है, तो वो इन्हीं सब चीज़ों की वजह से हो रहा है। जो एल्युमिनियम का बैड इफ़ेक्ट हमारे खाने पर आता है या वो एक तरह से जहर के बराबर स्लो पॉइजन का काम करता है। एक बार में नहीं, वो धीरे धीरे बार बार एल्युमिनियम और उसके बर्तन यूज़ करने से धीरे धीरे वो हमारे शरीर को नुकसान पहुंचा रहा है। तो मैं आप सबसे यही रिक्वेस्ट करूंगी कि एल्युमिनियम को लगभग बंद कर दें। मैंने अपने घर में यही कोशिश की हुई है शुरू से, एल्युमिनियम के बर्तन तो मैं बिल्कुल यूज़ नहीं करती, एल्युमिनियम की फॉयल का कुछ थोड़ा बहुत यूज़ हो जाता है तो खुद पर और बच्चों पर तो मैंने पूरा हंड्रेड परसेंट कंट्रोल किया हुआ है। मैं बेटे को हमेशा, अभी उसने लंच ले जाना शुरू किया है अप्रैल से, लेकिन जब से वो लंच ले जाता है तब से ही मैंने उसके लिए वाइट हैंकी बनाए हुए हैं। घर में ही प्लेन कपड़ा ला के कॉटन का और उसको साइड से सिलाई कर दिया है। अगर आप इतनी मेहनत नहीं कर सकते या नहीं करना चाहते तो वाइट कपड़े के हैंकी मार्केट में भी अवेलेबल हैं जो प्लेन होते हैं, तो उस टाइप क्या लेके उन्हीं में खाना रैप कर सकते हैं, मीन्स रोटी रैप कर सकते हैं। हस्बैंड अभी नहीं मानते तो चलो कोई नहीं, धीरे धीरे उनको भी मना लेंगे क्योंकि उनको भी खाना लेके जाना होता है। तो उनका मैं अभी फॉयल में ही रखती हूँ, बट कोशिश करती हूँ कि सब्जी के ऊपर मैं ना लगाऊँ, क्योंकि कई बार सब्जी लिक्विड वाली होती है, ज़्यादा तरी वाली होती है, तो वो गिरने का डर रहता है। तो मैं कोशिश करती हूँ कि स्टील के ही किसी ऐसे बर्तन में मैं उसको टाइट से बंद कर लूँ, मीन्स टिफ़िन में, जिससे मुझे फॉयल पेपर ना लगाना पड़े। तो आप भी इस तरह के आइडियाज़ घर में निकाल सकते हैं और आजकल तो मार्केट में बने बनाए भी आते हैं और घर में भी बना सकते हैं। रोटी रखने का एक छोटा सा पाउच टाइप का आता है जो कपड़े का ही बना होता है, कॉटन के कपड़े से बना होता है, तो उसमें फॉयल की ज़रूरत नहीं होती। वो ऐसे राउंड शेप का होता है और उसके बीच में रोटी रख के और ज़िप उसमें लगी होती है, तो वो इस टाइप का भी आप मार्केट से ख़रीद सकते हैं। लेकिन प्लीज़ मेरी एडवाइस भी है, रिक्वेस्ट भी है कि आप फॉयल को बिल्कुल बंद कर दीजिए या हो सके तो कम से कम उसका यूज़ करें घर में, बर्तन बिल्कुल बंद कर दें, क्योंकि ये हमारे और हमारे बच्चों पर ही बैड इफेक्ट डालता है। प्रेग्नेंट लेडीज़ के लिए ये जो एल्युमिनियम है बहुत ज़्यादा ख़तरनाक है और ये नॉर्मल इंसान से डबल ख़तरनाक उसके लिए है, क्योंकि उसकी खुद की बॉडी पर भी बैड इफेक्ट इसका आ रहा है और बच्चे पर भी उसका गलत प्रभाव पड़ रहा है। तो इसीलिए हमें ज़्यादा से ज़्यादा इसके लिए अवेयर होना चाहिए, अपने फ्रेंड्स और रिलेटिव्स के साथ भी इसे शेयर करना चाहिए और अपनी हेल्थ के लिए हमें खुद ही कॉन्शियस होना पड़ेगा, दूसरा कोई हमें करके नहीं देगा। तो कम से कम अपनी फैमिली को तो हम एटलीस्ट बताएँ और अपने जो नोन है उनको सबको इस चीज़ के लिए अवेयर करें। बाहर से कहीं से भी कोई भी खाना आता है तो हमेशा फॉयल पेपर में ही रैप होके आता है और ये सबसे ज़्यादा नुकसानदायक तब हो जाता है जब ये गर्म होता है। गर्म खाना जैसे ही हम फॉयल पेपर में रखते हैं तो वो जो फॉयल है या जो एल्युमिनियम का बर्तन है, बर्तन में अगर डालेंगे हम या फिर फॉयल में रैप करेंगे तो उसका तुरंत प्रभाव हमारे खाने पर आ जाता है। उसमें कुछ ऐसा केमिकल होता है जो हमारे खाने में मिल जाता है और जो बहुत बुरा प्रभाव हमारी बोन्स पर, लिवर पर और किडनीज़ पर, इन सब पे हमारा बैड इफेक्ट डालता है। डिटेल में मैं इसके बारे में अभी इतना ज़्यादा नहीं बता पाऊँगी। तो आप लोगों से फिर से मेरी रिक्वेस्ट है कि इससे दूर रहें, कम से कम इसका यूज़ करें और हो सके तो इसे बिल्कुल बंद कर दें। कपड़े वाली बात सुनकर शायद आप थोड़ा हेजिटेट हो सकते हैं या ये सोच सकते हैं कि ऑफिस में कपड़े में कैसे खाना लेके जाएं। तो इसीलिए मैंने बोला है कि वाइट कपड़ा देखने में सुंदर भी लगता है, अच्छा भी लगता है और हमें अगर अपनी हेल्थ का ध्यान रखना है तो हमें इस चीज़ के लिए शर्म झिझक महसूस बिल्कुल नहीं चाहिए करनी चाहिए और बल्कि दूसरों के साथ भी इसे शेयर करना चाहिए। अवेयरनेस कुछ भी हो, ज़्यादा से ज़्यादा उसको फैलाना चाहिए ताकि और लोग भी स्वस्थ रह सकें। हम क्या करते हैं कि आ, मतलब बीमारियों की तरफ इतनी जल्दी जल्दी बढ़ते जा रहे हैं, लेकिन उसके उपाय खोजने की कोशिश नहीं कर रहे। या ऐसा क्यों हो रहा है पहले के टाइम में और आज के टाइम में इतनी ज़्यादा बीमारियां क्यों बढ़ गई, हम कभी उसके बारे में नहीं सोचते। तो जो हमारा लाइफस्टाइल है जो पहले से इतना चेंज हो चुका है, सारा रीज़न उसी में है, सिर्फ हमें ढूंढने की, खोजने की, सोचने की ज़रूरत है। अगर हम वो सब अपना लाइफस्टाइल ध्यान से सोचेंगे, समझने की कोशिश करेंगे तो कमियां हमारे खुद के अंदर हैं जिन्हें हमें सुधारना है। अगर हमें हेल्दी रहना है तो हेल्दी खाना पड़ेगा और एक्सरसाइज करनी पड़ेगी, तो हम अच्छे स्वस्थ खुशहाल जीवन जी सकते हैं। अदरवाइज़ वही है कि बीमारियां दिन ब दिन बढ़ती जाएंगी और डॉक्टर्स के चक्कर काटते रहो। और कुछ चीज़ें ऐसी हैं कि जिनके इलाज डॉक्टर्स के पास भी नहीं है। हम ये छोटी छोटी चीज़ें अपनी लाइफ में चेंज करके अपनी लाइफ को और अपनी फैमिली को हेल्दी बना सकते हैं। तो देखना अब आप लोगों को है कि हमें कैसे रहना है।
तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नई जानकारी के साथ। आपको मेरी वीडियोस कैसी लग रही हैं ये मुझे प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बता देना। आपको किसी और चीज़ पर जानकारी चाहिए हो तो वो भी मुझे ज़रूर बताना। और अगर आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ उसे सब्सक्राइब कर लेना। मैं अच्छी अच्छी जानकारी अभी आगे और आपके साथ शेयर करने वाली हूँ। और मुझे लगता है कि जो मुझे पता है वो सारा मैं अपने सब्सक्राइबर को ज़रूर बताऊँगी टाइम टू टाइम। तो अभी कंटिन्यूएशन में चल रहा है ये सिलसिला, तो आप नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए और सब्सक्राइब के साथ में एक बेल जैसा बटन है उसको ज़रूर प्रेस कीजिए और उसमें तीन ऑप्शन आएंगे, सबसे ऊपर वाले पर ऑल पर क्लिक कीजिए तो जो भी मैं वीडियो डालूंगी उसकी नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंचेगी और आप वीडियोस देख पाएंगे। वीडियोस अच्छी लगे तो उसे लाइक कर देना और अगर यूज़फुल लगे तो और लोगों के साथ भी शेयर ज़रूर करना। Thanks for watching, bye bye.
मेरा ये इंडो वेस्टर्न लुक आपको कैसा लगा प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइए और आप भी इस तरह की ड्रेसेस ट्राई कर सकते हैं। Thanks for watching, bye bye, good night.